Hello friend, welcome to my channel. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है कि आप सभी लोग मस्त और व्यस्त होंगे, साथ ही आप एग्जाम की तैयारी भी कर रहे होंगे। तो आज हम आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट जीके और जीएस के कुछ क्वेश्चन लेके आए हैं जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, आयरन शब्द किस खेल से संबंधित है? तो जल्दी से आप कमेंट सेक्शन में अपना आंसर बताइए। क्वेश्चन में आपके पास चार ऑप्शन है। बच्चे इसका आंसर गोल्फ बता रहे हैं, उनका आंसर बहुत सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, बिशप शब्द किस खेल से संबंधित है? तो जल्दी से अपना आंसर कमेंट सेक्शन में बताइए। क्वेश्चन में आपके पास फोर ऑप्शन है। तो फर्स्ट क्वेश्चन ऑप्शन है हमारे पास है बिरज, दूसरा ऑप्शन है शतरंज, तीसरा ऑप्शन है कराटे, चौथा ऑप्शन है गोल्फ। जिन बच्चों ने इसका आंसर शतरंज बताया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, चाइनामैन शब्द किस खेल से संबंधित है? तो क्वेश्चन में आपके पास फोर ऑप्शन है। फर्स्ट ऑप्शन है हमारे पास क्रिकेट, दूसरा ऑप्शन है फुटबॉल, तीसरा ऑप्शन है हॉकी, चौथा ऑप्शन है जूडो। तो जो बच्चे इसका आंसर क्रिकेट दे रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है। बहुत खूब, उन बच्चों की तैयारी काफ़ी सराहनीय है क्योंकि यह क्वेश्चन हमारा काफ़ी बार रिपीटेड हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा चौथा क्वेश्चन आ रहा है, नॉकआउट शब्द किस खेल से संबंधित है? तो फर्स्ट ऑप्शन है हमारे पास मुक्केबाजी, दूसरा ऑप्शन है हमारे पास घुड़सवारी, तीसरा ऑप्शन है हमारा निशानेबाजी, चौथा ऑप्शन है हमारा तीरंदाजी। जो खूब, जो बच्चे इसका आंसर मुक्केबाजी बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही आंसर है। उन बच्चों की तैयारी काफ़ी सराहनीय है। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। डबल फॉल्ट शब्द किस खेल से संबंधित है? तो ऑप्शन हमारे पास है क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी, टेनिस। तो जल्दी बताइए डबल फॉल्ट का शब्द का यूज कहाँ पे किस खेल में किया जाता है? तो डबल फॉल्ट शब्द का यूज हम करते हैं टेनिस में। जिन बच्चों ने इसका आंसर टेनिस दिया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चल रहा हूँ। केकेन शब्द किस खेल से संबंधित है? तो जल्दी अपना आंसर आप कमेंट सेक्शन में बताइए। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारे पास है शतरंज, दूसरा ऑप्शन हमारे पास है ब्रिज, तीसरा ऑप्शन है बिलियर्ड्स और चौथा ऑप्शन है हमारे पास तीरंदाजी। जिन बच्चों ने इसका आंसर बिलियर्ड्स दे रखा है उनका बिल्कुल सही आंसर है। बहुत खूब, उन बच्चों की तैयारी बिल्कुल सराहनीय है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ रहा है, कुछ जनरल साइंस के क्वेश्चन है। आवर्त सारणी में कौन सी अधातु द्रव अवस्था में है? तो फर्स्ट हमारा है मरकरी, दूसरा है हाइड्रोजन, तीसरा ऑप्शन है हमारा ब्रोमीन, तीसरा और चौथा ऑप्शन है हमारा क्लोरीन। तो आवर्त सारणी में एक मात्र एक अधातु है जो क्या रहती है, द्रव अवस्था में रहती है। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा हमारा ब्रोमीन। जो पारा है वो हमारी क्या है, धातु है। लेकिन क्वेश्चन में हमसे पूछा है अधातु क्या है। अगर हमसे क्वेश्चन पूछता कि धातु बताओ तो धातु हमारी होती पारा, लेकिन क्वेश्चन में हमसे पूछा है अधातु। अधातु मीन्स ब्रोमीन। तो ब्रोमीन ऐसी धातु है जो क्या रहेगी, पीरियोडिक टेबल में द्रव अवस्था में रहती है। तो क्वेश्चन नंबर जो सी है सातवां है, उसका आंसर हो जाएगा हमारा ब्रोमीन।
अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ध्वनि की तीव्रता निर्धारित होती है। फर्स्ट जो ऑप्शन है वह है आवृत्ति से, दूसरा ऑप्शन है आयाम से, तीसरा ऑप्शन है चाल से, चौथा ऑप्शन है हमारा तरंग दैर्ध्य से। तो ध्वनि की तीव्रता निर्धारित होती है। जिन बच्चों ने इसका आंसर आयाम दे रखा है उनकी तैयारी बहुत खूब है, यानी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आयाम से हम ध्वनि की तीव्रता को निर्धारित करते हैं। अब हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कॉस्टिक सोडा है, यानी कास्टिक सोडा का फॉर्मूला इनमें से कौन सा है। जो फर्स्ट ऑप्शन है हमारे पास सोडियम हाइड्रोक्साइड, इससे बोलते हैं हम एन ओ एच, और दूसरा ऑप्शन है हमारे पास सोडियम कार्बोनेट, और तीसरा ऑप्शन है हमारे पास सोडियम बाइकार्बोनेट, और चौथा ऑप्शन है हमारे पास सोडियम सल्फेट। तो बताइए इस कास्टिक सोडा का फॉर्मूला क्या होता है। तो कास्टिक सोडा का फॉर्मूला होता है एन ओ एच, यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड। जिन बच्चों ने इसका आंसर एन ओ एच दे रखा है उनका आंसर बिल्कुल सही है। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, वायुमंडलीय दाब मापने वाला यंत्र है। फर्स्ट ऑप्शन है आपके पास बैरोमीटर, दूसरा ऑप्शन है पेरिस्कोप, तीसरा ऑप्शन है हाइड्रोमीटर, चौथा ऑप्शन है थर्मामीटर। तो वायुमंडलीय दाब किससे नापते हैं हम? जो वायुमंडलीय दाब होता है उसको हम नापते हैं बैरोमीटर से। बहुत खूब, जिन बच्चों ने इसका आंसर बैरोमीटर दे रखा है उनका आंसर बिल्कुल सरा, उनका आंसर बिल्कुल सही है और उनकी तैयारी बिल्कुल सराहनीय है। अलेवेंथ क्वेश्चन देखिए, एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? तो एक्सरे का आविष्कार रॉन्टजन ने किया था, गैलीलियो ने किया था, राइट ब्रदर्स ने किया था, या जे रॉब-, रॉबर्टसन ने किया था। तो क्वेश्चन में आपके पास चार ऑप्शन है, जल्दी से अपना आंसर बताइए। बहुत खूब, जिन बच्चों ने इसका आंसर रॉन्टजन दे रखा है उनका आंसर बिल्कुल सही है, उनका आंसर बिल्कुल सही है। यानी जो हमारा एक्सरे का आविष्कार किया था वो किया था रॉन्टजन ने। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। शक्तिशाली चुंबक किसके बने होते हैं? तो ऑप्शन आपके पास फोर हैं, जल्दी से अपना आंसर दीजिए। ऑप्शन ए, ऑप्शन बी या ऑप्शन सी या ऑप्शन डी। तो जल्दी बताओ जो शक्तिशाली चुंबक होते हैं किसके बने होते हैं? जो शक्तिशाली चुंबक होते हैं एल्यूमिनियम, कोबाल्ट एंड निकिल और मिश्र धातु के बने होते हैं। जिन बच्चों ने इसका आंसर ये दिया है, ऑप्शन नंबर बी दिया है, उनका बिल्कुल राइट आंसर है। बहुत खूब। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं। नवजात शिशु में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो नवजात शिशु होते हैं उनमें हड्डियों की संख्या दो सौ दस होती है या दो सौ छः होती है या तीन सौ होती है या एक सौ नब्बे होती है। जल्दी से बताओ। जिन बच्चों ने इसका आंसर थ्री हंड्रेड दे रखा है उनका आंसर बिल्कुल सही है। यानी जो नवजात शिशु होता है उसमें हड्डियों की संख्या तीन सौ होती है। समय के साथ जब बच्चा बड़ा होता है तो हड्डियों की संख्या कितनी हो जाती है, घट जाती है। वह घटकर कितनी हो जाती है, दो सौ छः हो जाती है। अब मैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चल रहा हूँ। आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? यह काफ़ी बार रिपीटेड क्वेश्चन है, तो जल्दी से बताओ। जो फर्स्ट ऑप्शन है आपके पास अपवर्तन है, दूसरा ऑप्शन आपके पास विवर्तन है, तीसरा ऑप्शन प्रकीर्णन है और चौथा ऑप्शन परावर्तन है। जो आकाश का रंग होता है वह हमारा प्रकीर्णन के कारण क्या दिखता है, नीला। ठीक है, अब अपने हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
निम्न में से झूठ का पता लगाने वाला कौन सा यंत्र है? किस यंत्र द्वारा हम झूठ का पता लगाते हैं? जल्दी से आप कमेंट सेक्शन में इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। नंबर वन है पॉलीग्राफ, दूसरा है सिस्मोग्राफ, तीसरा है डाइडो आइडोमीटर और चौथा ऑप्शन है हमारा एमिनोमीटर। तो जल्दी से आप अपना आंसर बताइए। जिन बच्चों ने इसका आंसर पॉलीग्राफ दे रखा है उनका आंसर बिल्कुल सही है, यानी हम पॉलीग्राफ के द्वारा झूठ का पता लगाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, अधिकतम वन क्षेत्र वाला राज्य कौन सा है? कुछ हमने क्वेश्चन ज्योग्राफी से भी लिए हैं। तो क्वेश्चन सिक्सटीन है हमारा, वन क्षेत्र, अधिकतम वन क्षेत्र वाला राज्य बताओ। तो हमारा अधिकतम वन क्षेत्र वाला राज्य ऑप्शन है हमारे पास मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या हिमाचल प्रदेश या हमारा ऑप्शन नंबर डी है आंध्र प्रदेश। तो बताओ किस राज्य में अधिकतम वन पाए जाते हैं? तो हमारा आंसर है मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश में अधिकतम वन क्षेत्र वाला राज्य है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चल रहे हैं। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य में चिल्का झील स्थित है? तो चिल्का झील कौन से राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए हमारा है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन बी हमारा है उड़ीसा, ऑप्शन सी हमारा है महाराष्ट्र, ऑप्शन डी हमारा है मणिपुर। तो जल्दी से बताओ किस राज्य में चिल्का झील स्थित है। जिन बच्चों ने इसका आंसर बी दिया है उड़ीसा, उनका आंसर बिल्कुल सही है। उन बच्चों की तैयारी बहुत खूब है। तो हमारी जो चिल्का झील है वो उड़ीसा राज्य में स्थित है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं। ओजोन परत की मोटाई किसमें मापी जाती है? तो जल्दी से अपना आप आंसर बताइए। डेसिबल में, डॉब्सन यूनिट में, बेक्यूरल में या उपरोक्त में से कोई नहीं। बहुत खूब, जिन बच्चों ने इसका आंसर डॉब्सन यूनिट में बता रखा है उनका आंसर बिल्कुल सही है। जो ओजोन परत की मोटाई होती है उसको हम नापते हैं डॉब्सन यूनिट में। अब अपने हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं। कौन सी बीमारी प्रोटोजोआ के कारण होती है? तो ऑप्शन ए है हमारा मलेरिया, पेचिस, पायरिया या उपयुक्त सभी। जल्दी से बताओ किन किन कौन कौन सी बीमारियां प्रोटोजोआ के कारण होती हैं। तो उपयुक्त सभी बीमारियां यहाँ पे प्रोटोजोआ के कारण होती है। जिन बच्चों ने इसका आंसर उपयुक्त सभी बता रखा है उनका आंसर बिल्कुल सही है। अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आधुनिक आवर्ती सारणी में आवर्तों की संख्या कितनी है? फाइव, सिक्स, सेवन, एटीन। जो आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें आवर्ती की संख्या कितनी है? उसमें है सेवन। जो आवर्त ऐसे होते हैं हमारे लेफ्ट टू राइट जो ऐसी लाइनें होती हैं उनको आवर्त बोलते हैं, और जब ऊपर से खड़ी लाइनें होती हैं उनको हम वर्ग बोलते हैं। बहुत खूब, जिन बच्चों ने इसका आंसर सेवन दिया है उनकी तैयारी बहुत सराहनीय है।